So hello guys, welcome back to the channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक छोटा लेकिन बड़े काम का अपडेट। दोस्तों, एप्पल ने एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट निकाला है Big Sur 11.2.2। इस अपडेट के साथ जो कुछ मैक यूज़र्स को type-c hubs और डॉक्स कनेक्ट करने पर उनके मैक्स डैमेज हो रहे थे, ये इशू रिजॉल्व हो गया है। हमारे एक सब्सक्राइबर शरण सांगवान जी भी इस इशू को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंसर्न थे। मुझे लगता है आप में से काफ़ी यूज़र्स भी इस सेम इशू को लेकर कंसर्न होंगे, तो मैंने सोचा एक वीडियो बनाकर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन दे दी जाए। अगर आपके भी इसी तरह के कोई क्वेश्चंस हो तो आप भी Instagram पर जाकर मुझे मैसेज कर सकते हो और अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो दोस्तों आइए सबसे पहले थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं कि वो इशू था क्या। मोस्टली यूज़र्स को अपने MacBook Air या प्रो के साथ type-c hub या फिर डॉक कनेक्ट करने की ज़रूरत पड़ती ही है। अब होता क्या था, जब आप उस type-c hub या डॉक के ज़रिए अपने MacBook Air या प्रो को चार्ज करते थे तो मैकबुक पूरा ब्लैंक हो जाता था। अब इस इशू को आने का कोई फिक्स टाइम नहीं था। किसी यूज़र को ये 30 मिनट्स के बाद आ जाता था, किसी को एक घंटे बाद, किसी को 10 दिन बाद, किसी को 15 दिन बाद। अब इस अपडेट के साथ आगे किसी यूज़र को ये प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। अब जो भी यूज़र्स इस इशू की वजह से मैकबुक को बाय करने के लिए रुके हुए थे, जाके आराम से बाय करो और टेंशन फ्री होकर type-c hubs और डॉक्स को इस्तेमाल करो। तो यार चैनल अभी बहुत छोटा है, तो चैनल को Please subscribe कर लेना ताकि मैं आपके लिए और अच्छी वीडियोस लेकर आता रहूं। सो गाइज, मैं आपको जल्दी मिलता हूं डिस्काउंट्स और जीएसटी वाली नेक्स्ट वीडियो में। Till then, like, share and subscribe. Take care and stay tuned.